Hello everyone, welcome to study journey with you. Friends, आज मैं आप लोगों को हिंदी का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि हमारा होता है उपसर्ग, वो डिस्कस करने वाली हूँ। उसके ऊपर चलने से पहले आप लोगों को बता देती हूँ कि जो HTET का exam date है वो अनाउंस हो चुकी है। दो से तीन दिसंबर को आपका HTET का एग्ज़ाम कहा जा रहा है। अब देखो होता कब है, बाकी आप लोगों को यही 99% कन्फर्म मान के चलना है और इसी के हिसाब से आप लोगों को आपकी तैयारी करनी है। तो देखिए, हिंदी की मैं बात करती हूँ तो हिंदी आपके एग्ज़ाम में पंद्रह नंबर की आने वाली है। उस पंद्रह नंबर के अकॉर्डिंग मैंने जो भी क्लासेस बनाई थी उन लोगों उनकी मैंने एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, एक एक क्लास वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं। और अगर साथ में आप लोग हैंड रिटन नोट्स लेना चाहते हैं तो आपको जो नंबर मैंने प्रोवाइड कर रखा है उस नंबर पर आप लोग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आपको बिल्कुल मिनिमम कॉस्ट में हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे जनरल सेक्शन के। ओके, तो देखिए जो पंद्रह नंबर की जो हिंदी आती है उसमें जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको सारे करवा चुकी हूँ। बाकी जो भी दो चार टॉपिक बचते हैं वो जल्द ही आपको कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। और ये क्लासेस मेरी सिर्फ ना HTET के एग्ज़ाम के लिए बल्कि जो Group -D का एग्ज़ाम है उसके लिए भी इतनी ही इंपॉर्टेंट है जितने की ये HTET के एग्ज़ाम के लिए है। तो देखिए, कल मैंने आप लोगों को प्रत्यय पढ़ाया था। तो प्रत्यय क्या होते थे फ्रेंड्स, लास्ट में जुड़ते थे। वो शब्दांश थे, शब्द के वो टुकड़े थे जो क्या करते थे, किसी भी शब्द के अंत में जुड़ करके, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया था, लोहा प्लस आर बताया था, ठीक है। क्या बना था हमारा, लुहार बना था। क्या बना था, लुहार बना था। तो ये क्या बताए थे मैंने, ये कहाँ पे जुड़ रहे थे, आपके लास्ट में जुड़ रहे थे। वो तो हमारे क्या थे, प्रत्यय थे। लेकिन आज जो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ वो होते हैं उपसर्ग। उपसर्ग क्या होते हैं, ठीक अपोजिट होते हैं। ये क्या करते हैं, किसी भी शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं, शुरुआत में जुड़ जाते हैं और उसके अर्थ को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। फ्रेंड्स देखिए, जैसे कि मान लें हमारे पास क्या है, कोई शब्द है, जैसे कि हमने शब्द ले लिया हार। क्या शब्द है हमारे पास, हार। तो हार का मीन्स क्या होता है भाई, गले में पहनने वाला हार, या फिर हार का मीन्स क्या होता है, हार जाना, है ना, जीत और हार। तो दो हम इसके अर्थ समझ पा रहे हैं। लेकिन जब मैं इसके आगे कुछ और जोड़ देती हूँ, जैसे कि मैंने इसके आगे जोड़ दिया वी, ठीक है, तो ये क्या बन गया, विहार। क्या बन गया, विहार। और विहार का मतलब क्या होता है, घूमना, है ना, ऐसा ही होता है ना भाई, विहार करने जाना, घूमने जाना, ठीक है, घूमने की जगह। तो ये क्या बन गया, उसका जो अर्थ है वो क्या हो गया फ्रेंड्स, चेंज हो गया, ठीक है। तो जो हमारे जो upsarg होते हैं, प्रत्यय मैं बार बार मैं बोल रही हूँ, उपसर्ग होते हैं, वो क्या करते हैं कि उसके जो शब्द का जो अर्थ था उसको क्या कर देते हैं, प्रभावित कर देते हैं। साथ में क्या करते हैं, उसके अंदर नई विशेषता लाते हैं। जैसे कि क्या है, बल। बल में मैंने क्या जोड़ दिया, प्र, तो क्या बन गया, प्रबल, यानी मजबूत, और भी मजबूत, ठीक है। जैसे कि मेरे पास शब्द है शासन, शासन में मैंने क्या जोड़ दिया, अनु, तो वो क्या बन गया? अनुशासन, यानी नियम, कड़े नियम कानून जो होते हैं। तो इस प्रकार से आगे जुड़ करके उनके अर्थ को क्या करते हैं? प्रभावित करते हैं। उनको क्या कहते हैं हम? उपसर्ग कहते हैं। क्लियर है? देखिए उपसर्ग जो है दो शब्दों के मेल से बना है, उप प्लस सर्ग। उप का मतलब क्या होता है? पास, और सर्ग का मतलब क्या होता है? जुड़ना या सृष्टि करना, रचना करना, यानी पास में जुड़ जाते हैं, आगे जुड़ जाते हैं, उनको क्या कहते हैं? उपसर्ग कहते हैं। तो ये तो डेफिनेशन थी, यहाँ से क्लियर हो गई होगी। अब देखिए आप लोगों को डिटेल में बताती हूँ। उपसर्ग जो होते हैं फ्रेंड्स तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? तत्सम, तद्भव और हमारे विदेशज या विदेशी उपसर्ग जिनको हम बोलते हैं। तत्सम यानी नाम से ही क्लियर है, तत्सम किसके सम? संस्कृत के सम। तो ये जो हमारे उपसर्ग होंगे ये कौन सी भाषा के होते हैं? संस्कृत भाषा के। तद्भव उपसर्ग कौन से होते हैं? हिंदी भाषा के होते हैं। और जो विदेशी होते हैं वो विदेशी भाषा के, और जिसमें आपको मेनली किसको मिलते हैं? उर्दू एंड फारसी के देखने को मिलते हैं शब्दांश, जो कि उपसर्ग का काम करते हैं। ओके, अब इनको डिटेल में देखते हैं एक एक को। ये तो मैंने सिर्फ आप लोगों का बेसिक क्लियर करना था, वो मैंने आप लोगों का कर दिया है, ऐसी मुझे उम्मीद है। भाई क्या होते हैं उपसर्ग? जो किसी मूल शब्द के प्रारंभ में जुड़ते हैं। कोई भी मूल शब्द है, जैसे कि यहाँ पे क्या है? हार है, हार के साथ वी जोड़ दिया तो विहार बन गया। सम के साथ आहार जोड़ दिया तो संहार बन गया। विहार का मतलब घूमना, संहार मारकाट करना। उप के साथ हार जोड़ दिया, उपहार, भेंट, ठीक है, कोई भी गिफ्ट। व्यू प्लस औ प्लस आहार जोड़ दिया तो क्या बन गया हमारा? व्यवहार, आचरण करना। प्र के साथ आहार जोड़ दिया, प्रहार, चोट करना। हार के साथ आ उपसर्ग लगा दिया तो आहार, भोजन बन गया। हार के साथ उत लगा दिया तो क्या बन गया? उद्धार, मोक्ष। हार के साथ परी लगा दिया तो क्या बन गया? परिहार। तो इस प्रकार से अर्थ को क्या करते हैं? प्रभावित करते हैं। तो ये सब हमारे क्या कहलाते हैं? उपसर्ग कहलाते हैं। ओके, अब उपसर्ग की जो कुछ विशेषताएं होती हैं वो देखिए। शब्द के अर्थ में नई विशेषता लाते हैं। भाई शब्द के अर्थ में नई विशेषता ला रहे हैं, जैसे बल था तो बल का क्या हो गया? प्रबल, यानी और भी ज़्यादा उस उसमें क्या होती है? और भी ज़्यादा मजबूती होती है, वो क्या बन जाता है? हमारा प्रबल बन जाता है। ओके, शब्द के अर्थ को कभी कभी क्या कर देते हैं? ये उल्टा कर देते हैं। जैसे कि सत्य के आगे जब हम अ उपसर्ग लगा देते हैं तो क्या बन जाता है? असत्य बन जाता है। यानी सत्य और सत्य दोनों आपस में क्या हो गए? अपोजिट शब्द हो गए। यश फेमस होना और अपयश यानी उसका एक तरीके से उसका मान घटना। ओके, कारण अकारण, तो ये क्या करते हैं? शब्दों के अर्थ को उल्टा भी कर देते हैं। कभी कभी शब्द के अर्थ में ज़्यादा परिवर्तन ना करके उससे मिलते जुलते शब्द भी बना देते हैं। जैसे कि शुद्ध, शुद्ध से क्या बना दिया? विशुद्ध। भ्रमण, भ्रमण से क्या बना दिया? परिभ्रमण। तो इसका मीन्स एक ही है, भ्रमण का मतलब भी घूमना और परिभ्रमण का मतलब चारों तरफ घूमना। शुद्ध का मतलब भी क्या है? शुद्ध ही है, ठीक है, प्योर ही है। लेकिन जब क्या बन गया? वो विशुद्ध बन गया, यानी वो और भी ज़्यादा प्योर हो गया। तो कभी कभी उससे मिलते जुलते शब्द भी बना देते हैं। ये किसकी विशेषताएं होती हैं? हमारे उपसर्ग की विशेषताएं होती हैं। अब आगे चलते हैं इनके जो भेद होते हैं, मैंने आपको तीन भेद बताए हैं, देखिए वो देखते हैं कौन कौन से। तत्सम या संस्कृत भाषा के कितने उपसर्ग बताए गए हैं? बाईस उपसर्ग बताए गए हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें से अगर आप लोगों को यहाँ पे कुछ ऐसा लग रहा हो कि भाई क्वेश्चन कैसे बनेंगे, तो देखिए क्वेश्चन आप लोगों के लिए मैं लेकर के आई हूँ किस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे। आपसे पूछ लेगा कि स्वागत में उपसर्ग है, सु, सवा, स और सौ, इनमें से कौन सा उपसर्ग है? तो हमें इसमें से मूल शब्द को निकालना पड़ता है। पहले हम क्या ढूंढ लें, अगर हमें मूल शब्द पकड़ में आ गया ना तो हम उपसर्ग आराम से निकाल सकते हैं। मूल शब्द क्या आ रहा है इसमें? आगत। आगत के साथ क्या जुड़ा है? सु। सु प्लस आगत, यानी इसमें उपसर्ग क्या है? सु। इसी प्रकार से मान लो हमारे पास कोई और शब्द है, ठीक है, जैसे कि मान लो क्या था, ये है अपशब्द, हमारे पास क्या है? अपशब्द। तो इसमें पूछता है कि हमसे उपसर्ग क्या है, तो हमें मूल शब्द निकालना है। मूल शब्द क्या है हमारा? शब्द। तो शब्द के साथ क्या जुड़ा हुआ है? अप। तो ये इसमें हमारा जो उपसर्ग है वो क्या निकल गया? अप। जब आप मूल शब्द को निकाल लोगे ना, वो इसका जो मेन शब्द था, जो इसका रूढ़ शब्द था वो क्या था, तो आप लोग उसमें उपसर्ग आराम से ढूंढ पाओगे। और HTET के एग्जाम में एक क्वेश्चन तो जरूर आपको देखने को मिलेगा उपसर्ग से, ठीक है। प्रत्यय से आपके दो भी आ सकते हैं। अगर आप लोगों ने प्रत्यय वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसको भी जाकर के देख लीजिएगा, कल ही अपलोड हुई है, ठीक है। देखिए जो तत्सम तत्सम या संस्कृत भाषा के जो उपसर्ग हैं, आपसे ये नहीं पूछेगा कितने होते हैं, ये इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन कौन कौन से होते हैं ये देख लीजिए, क्योंकि कभी कभी पूछ लेता है, आपको दे देगा, मान लो आपसे दे दिया कि अति, अति जो उपसर्ग है वो कौन सी भाषा का है, तो आपको पता होना चाहिए अति जो है वो कौन सी भाषा का है, संस्कृत भाषा का है। कौन से उपसर्ग है ये? तत्सम उपसर्ग है, ओके। जैसे कि अति, अति का मीन्स क्या होता है? अधिक होता है। अधि, अधि का मतलब होता है प्रधान या श्रेष्ठ। तो इस प्रकार से कैसे बन जाएगा? अंत, अंत के साथ क्या लगा दें? अत लगा दें, तो इसका मतलब क्या हो गया? अत्यंत। अल्पल्प, यानी अल्प के साथ क्या लगा दिया? अल्प, तो क्या बन गया? ये तो ये मिसप्रिंट है, इसको छोड़ देना आप लोग, ठीक है। आवश्यक, अति प्लस आवश्यक, अत्यावश्यक, अति प्लस अधिक, अत्यधिक। अति का मीन्स ही क्या है? अधिक। जो अधिक पहले ही है लेकिन उसको और भी अधिक दिखाना है हमें, और भी ज़्यादा उसकी इंपॉर्टेंस लगानी है, तो उसके साथ हमने क्या लगा दिया? अति उपसर्ग निकाल लगा दिया। ये जो आपको जो शब्द दिए गए हैं ना, ये आपसे काफ़ी बड़े एग्जाम में पूछन पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। अध्यक्ष, अध्ययन, अधिकार, अधिकता, इनमें कौन कौन से उपसर्ग हैं? तो इसमें कौन सा उपसर्ग है? अधि। इसमें भी अधि है, इसमें भी अधि है और इसमें भी अधि है। और अधि का जो मीन्स होता है वो होता है प्रधान या श्रेष्ठ, ओके। इसी प्रकार से हमसे पूछ लेगा कि अनुमान में कौन सा उपसर्ग है, तो अनुमान में हमारा उपसर्ग है अनु। अन्वय में कौन सा है? अनु है इसमें भी। अन्वेषण में कौन सा है? अनु है। अनु प्लस वेषण अन्वेषण, अनु प्लस वेशक अन्वेषक, अनु प्लस विकसक अनु अन्वीक्षक, ओके। अनु का मतलब क्या होता है? पीछे या फिर सहा, सहायक, ठीक है। इसका मीन्स भी आपको ध्यान रखना है। अब हमसे पूछ लेगा कि अपयस, अपकार, अपकीर्ति, अपवाद, अपकार, इनमें कौन सा उपसर्ग है? तो इनमें कौन सा उपसर्ग है? अप। साफ दिखाई दे रहा है। मूल शब्द क्या है? कार, यश, कीर्ति, वाद, कार, ये सब क्या है? मूल शब्द है। तो इसमें उपसर्ग हमारा क्या है? जो पहले जुड़ा हुआ है अप, और अप का मीन्स क्या होता है? बुरा। ओके, नेक्स्ट हमारा आ जाता है अपि। अपि जो उपसर्ग है उसका मीन्स क्या होता है? भी। अपीतु, अपीधान, अपीहित, ये सब क्या है? भी की, भी उपसर्ग की तरह काम कर रहे हैं। इसके अंदर जो अपि उपसर्ग है वो लगा हुआ है, ठीक है। और अपि का मीन्स होता है भी। एक हमारा आता है अभि, जैसे कि अभिमान में पूछ लेगा, अभ्यास, अभ्यस्त, अभिधारणा। ये एग्जाम्पल आपको प्रैक्टिस करने हैं कि इनमें कौन सा उपसर्ग है, अभि है। जब इसमें आपको मूल शब्द निकालना आ जाएगा, जैसे कि इसमें मूल शब्द क्या है, धारणा, तो आप आराम से इसका उपसर्ग निकाल दोगे भाई इसमें उपसर्ग क्या है, अभि है। ओके, नेक्स्ट आता है औ। औ का मीन्स क्या होता है? बुरा या विपरीत। अवमानना, अवधारणा, अवकाश, अवहेलना, ये सब क्या है? बुरे की सेंस में औ उपसर्ग के उदाहरण हैं। नेक्स्ट आता है आ, और ये सब हमारे कौन से चल रहे हैं? तत्सम, जो हमारे संस्कृत भाषा के उपसर्ग हैं वो चल रहे हैं ये। ओके, आ का मतलब होता है तय, तक, आ जन्म, आ कंठ, कंठ तक, जन्म तक, आभरण, भरने तक, आमरण, मरने तक, ठीक है। प्र, प्र होता है पहले की सेंस में, प्रहार, प्रयोजना, प्रमाण, प्रकार, प्रयोग, प्रधान। अगर इनमें आपसे पूछा जाए कि कौन सा उपसर्ग है तो कौन सा उपसर्ग है? प्र उपसर्ग है। ओके, नेक्स्ट आता है प्रति, जैसे कि प्रतिक्षण, प्रतिपल, प्रत्येक, प्रतिदिन, प्रत्याशा, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? प्रति उपसर्ग के। ओके, नेक्स्ट आ जाता है पराजय, पराभाव, पराक्रम, पराकाष्ठा, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? परा के। इन सब एग्जाम्पल को आपको अच्छे से देखना है, आपको ये सारे याद हो जाएंगे और इन्हीं एग्जाम्पल में से ही आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन जाएगा। परिक्रमा, परिक्रमण, परिधान, परियोजना, पर्यवेक्षण, इनमें जो हमारा होता है पर्यावरण, इन सब में कौन सा उपसर्ग है? परि उपसर्ग है, ठीक है। और परि का मीन्स क्या होता है? चारों तरफ। नेक्स्ट आता है रहित या बिना जो सेंस की यूज करवाता है वो निर होता है। निराशा, निर प्लस आशा, निर्धन, निर प्लस धन, निर्जन, निर प्लस जन, निराकार, निर प्लस आकार, इनमें कौन सा उपसर्ग है? निर उपसर्ग है। ओके, निस, निस भी उपसर्ग होता है, जैसे कि निष्काम, निश्चल, निस्तारण, निश्चय, निस्तेज, निष्प्राण, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? निस के एग्जाम्पल हैं। ओके, निस में क्या होता है फ्रेंड्स, जब क और प मिलेगा तो उसका क्या बन जाएगा? श बन जाता है, जो श षटकोण वाला होता है। जैसे कि यहाँ पे क्या था, निस प्लस काम, तो क्या बन गया? ये वाला बन गया निष्काम। ओके, दुर, अब दुर देखिए, दुर भी संस्कृत भाषा का ही है, तत्सम उपसर्ग है। दुर्गुण, दुर्जन, दुराशा, दुरभिसंधि, दुर्गम, दुर्गति, दुर्जन, दुर्योजन, दुर्योधन, इनमें सब में कौन सा एग्जाम, कौन सा उपसर्ग है? दुर उपसर्ग है। ओके, इन शब्दों को ध्यान रखना है आपको, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सा उपसर्ग है, उपसर्ग को निकालिए। और ये सारे जितने भी एग्जाम्पल हैं मैंने आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ली है, ताकि आप लोगों के क्वेश्चन यहीं से बन जाएं।
दुष्कर्म, दुष्पाप, दुष्फल, दुशासन, दुस्साहस, दुष्चक्र, दुष्प्रयोजन, दुस्तर, इनमें कौन सा है? दुस। और दुस का मीन्स क्या होता है? बुरा, विपरीत, कठिन परिस्थितियां, ठीक है। उद, उद का मीन्स होता है ऊपर, जैसे कि क्या बनता है हमारा? उद्योग, उज्जवल, उत्पन्न, उत्कंठा, उद्धार, इन सब में कौन सा उपसर्ग है? उद उपसर्ग है। ओके, आगे आता है उप, उपधान, उपहार, उपयोग, उपमान, उपकार, उपवन, उपत्यका, उपनयन, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? उप उपसर्ग के एग्जाम्पल हैं। ओके, ये सारे एग्जाम्पल आपको अच्छे से करने हैं। अगर आप लोग वीडियो से कर रहे हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अदरवाइज आप लोगों ने अगर पेड नोट्स ले रखे हैं तो वहाँ पर आपको सारे मिल जाएंगे, ठीक है। और एक बात फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर कर देती हूँ, आप लोग ना मतलब व्हाट्सएप पे मैसेज करके, मैंने पहले भी आपको बताया है कि जितनी क्लासेज हो चुकी हैं उतने नोट्स डल चुके हैं। बाकी मेरी पूरी कोशिश है कि अक्टूबर के एंड तक पूरा सिलेबस करवा दूँ और उसके नोट्स आपको प्रोवाइड करवा दूँ। उसके बाद मैं प्रीवियस ईयर करवाऊंगी और उनकी पीडीएफ्स भी आपको उसी में मिलेंगी, कोई चार्ज नहीं देना है आपको। लेकिन फिर भी आप लोग ये पूछते हो कंप्लीट नहीं है, कंप्लीट दे दो, कंप्लीट। अरे भाई चलो ठीक है, मैं कंप्लीट दे दूँगी आपको, चलो, लेकिन कंप्लीट आप एक साथ सारा पढ़ लोगे? नहीं पढ़ पाओगे ना। तो जितना दिया है उसको मतलब अपनी डेली बेसिस पर रूटीन बनाने की कोशिश करो, भाई हाँ जितना मिल गया ना उसको अच्छे से कर लेते हैं, उसके बाद डेली आपको मिलता जाएगा। आपकी तो बल्कि उससे रूटीन बन रही है एक प्रकार से, आपकी तो मेंटरशिप बैच हो गया वो एक प्रकार से, कि भाई आप लोगों का पूरा रूटीन बन रहा है कि हाँ भाई आज ये टॉपिक हमें क्लियर करने हैं, और विश्वास करके लिया है तो विश्वास रखो इतना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, जैसे कि अच्छा और सरल के लिए किसका यूज करते हैं? सु का यूज करते हैं। सुगम्य पूछ ले, सुशासन, सुयोग, स्वागत बता दिया, सु प्लस आगत, सु प्लस अल्प, स्वल्प, सु प्लस भाषित, सुभाषित, सु प्लस लब, सुलभ, ये सब क्या है? सु उपसर्ग के एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट आता है सम। सम संस्कृत भाषा का ही उपसर्ग है। सम से सम्मोहन, सम्मिलित, सन्निकट, संयोग। कभी कभी आपको मैं की ध्वनि भी सुनाई देती है, ठीक है, यहाँ पे, लेकिन उपसर्ग कौन सा होगा हमारा? सम ही होगा। संविधान, संकर, संगठन, संस्कृत, संस्कार, संस्कृति, किसके एग्जाम्पल हैं? सम के एग्जाम्पल हैं। ओके, आगे आता है नी, निगोड़ा, निपात, निदेशक, निगम, निदान, निरूपा, किसके एग्जाम्पल हैं? नी के। विहार, विश्राम, विधान, व्यवधान, वियोग, विवाह, विभिन्न, विनय, विमुख, सब आपको याद करने हैं। इसमें कौन सा उपसर्ग है हमारा? वी उपसर्ग है। ओके, तो ये थे हमारे संस्कृत के। अब देखिए हिंदी भाषा के उपसर्ग, जिनको हम क्या कहते हैं? तद्भव। ओके, ए, अध, अन, उ, औ, उन, ये सब क्या है? हिंदी भाषा के उपसर्ग है। इनको देखिए, ऐसे बनता है। ए का मतलब आपको पता है भाई, अकारण, असत्य, अभाव, अयोग्य, अकाल, ठीक है। अध आधा, अध पका, अध मरा, अध जला, अध खिला, अध मास, इनमें कौन सा उपसर्ग है? अध। अनहोनी, अन होनी, अन बन, अनदेखा, अनचाहा, अन मांगा, अन उपसर्ग है। ओके, उचक्का, उखाड़ना, उघाड़ना, इसमें कौन सा उपसर्ग है? उ उपसर्ग है। अवतार, अवसर, ओघट, ओचक, ओघड़, इसमें कौन सा उपसर्ग है? अ उपसर्ग है। ओके, नेक्स्ट है उनतीस, उनतीस, उन्नीस, ये जो उन, ये जो भी है उनासी, उनहत्तर, उनसठ, इनमें कौन सा है? उन, और उनका मीन्स क्या होता है? एक कम। ओके, नी का मीन्स नहीं या रहित, निपुता, निकम्मा, निठल्ला, निहत्था, ये किसके उपसर्ग के एग्जाम्पल है? नी के। ओके, अब आपसे पूछ ले परहित, पराश्रित, पराधीन, इनमें कौन सा एग्जाम्पल है? पर प्लस अधीन, दूसरों के अधीन। पर का मतलब क्या होता है? दूसरा, तो कौन सा इसके अंदर जो उपसर्ग है वो कौन सा है? पर उपसर्ग है। ओके, आपको खुद पढ़ना है ये। निम्न में से कौन सा उपसर्ग भिन्न है? देखो भाई, पराधीन में कौन सा हो गया? पर प्लस अधीन। पराभाव में कौन सा हो गया? परा प्लस भाव। पराजय में कौन सा हो गया? परा प्लस जय। पराक्रम में परा प्लस क्रम। तो कौन सा अलग है? पराधीन वाला अलग है। ओके, नेक्स्ट है बिन का मीन्स क्या होता है? रहित, बिन देखा, बिन मांगा, बिन चाहा, बिन ब्याया। ओके, ये किसके हैं? हिंदी भाषा के उपसर्ग हैं। भरपेट, भरपूर साफ दिखाई दे रहा है इसमें तो भाई भर है। समकोण, समभाव, इसमें भी साफ दिखाई दे रहा है, सम है, और ये हिंदी भाषा के उपसर्ग हैं। ओके, दो का मीन्स क्या होता है? दो, दो मुहा, दो लती, दो धारी, दो गुना, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? दो के। ती के तिराहा, तिरंगा, तिमाही, तिपाई, तिगुना, तिकोना, किसके एग्जाम्पल हैं? ती के। चौ का मतलब चार, चौराहा, चौपाया, चौपाया, चौपाल, चौगुना, चौकोर। पच, पच के पचरंगा, पचकुटा, पचमेल, पचपन, पचरंगी, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? पच के हैं आपके। ओके, अब आ जाता है हमारा विदेशी भाषा के उपसर्ग। भैया याद तो ना आपको ही करना पड़ेगा, ठीक है। विदेशी भाषा के उपसर्ग में देखो, विदेशी भाषा के तो आप आराम से निकाल लोगे, बे, बा, बे, बिल, बद, खुश, एन, गैर, ना, सर, हम, फी, ला, दर, कम, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? विदेशी भाषा के। इसमें मोस्टली आपको उर्दू भाषा के, अरबी भाषा के, फारसी भाषा के शब्द मिलेंगे, ठीक है। जैसे कि बै या फिर बा, बनाम, बदौलत, बदस्तूर, बा इज्जत, बाकायदा, बाअदब, बा मौका, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? बै के और बा के। बै और बा का मीन्स क्या होता है? सहित। ओके, बे का मतलब होता है रहित, भाई बेपरवाह, परवाह के बगैर, बेगुनाह यानी जिसका गुनाह ना हो, ठीक है। बेवजह, जो जहाँ पे कोई वजह न हो। बिला, बिला से बन गया बिला कानून, बिला वजह, बिला परवाह, बिला जगह। ओके, बिला का मतलब भी होता है बिना। बद का मतलब बुरा, कौन सी भाषा के हैं ये? विदेशी भाषा के हैं। ओके, बुरा, बदबू, नसीब से बदनसीब, हाल से बदहाल। तो यहाँ पे बद क्या लगाया गया है? उपसर्ग लगाया गया है। ओके, खुश होता है अच्छा, खुशबू, खुश नसीब, खुशहाल, खुशनुमा, खुश किस्मत, खुश है इसमें। एन पे आपको इनमें तो साफ दिखाई दे रहा है, एन आदमी, एन मौका, एन जगह, गैर में भी गैर जिम्मेदार, गैर मर्द, ना से ना लायक, ना पाक। हिं, जो हिंदी और संस्कृत वाले थे ना उनमें ज़्यादा कंफ्यूज होगे आप, विदेशी वालों में नहीं होगे। सर का मतलब मुख्य या प्रधान, सरपंच, सरहद, सरताज। हम में भी क्लियर है, हम सकल, हम जोली, जो साथ चले, समान। फ़ी, फ़ी होता है प्रत्येक, फ़ी आदमी, फ़ी मैदान। ला का मतलब नहीं, ला जवाब जिसका कोई जवाब नहीं, लापरवाह, ला इलाज, दर में की, दर हकीकत, दर गहा। इनमें से आराम से आप निकाल लो कौन सा उपसर्ग है। ओके, कुछ अंग्रेजी भाषा के आ जाते हैं, half, head, chief, vice, general, deputy. Half से क्या बनता है, बोलते हैं नहीं तो क्या है भाई, हाफ माइंड है, ठीक है। हाफ डे लेकर के मैं स्कूल से आ गया, तो यहाँ पे कौन सा है, हाफ जो है वो अंग्रेजी भाषा का है, नाम से ही क्लियर हो रहा है। हेड से मुख्य, head master, head clerk, head general. Chief का मतलब मुख्य, चीफ जज, chief secretary, vice president, vice chancellor. General का सामान्य, general secretary, general manager. Deputy का मीन्स उप, डिप्टी कलेक्टर, डिप्टी चेयरमैन यानी उप चेयरमैन, ठीक है। सबका सब डिवीजन, सब इंस्पेक्टर, ये भी उप की सेंस में ही आता है, यानी इंस्पेक्टर से छोटा। तो ये थी हमारी थ्योरी उपसर्ग की। अब देखो क्वेश्चन देखो फटाफट से, अगर आप लोगों ने यहाँ तक अच्छे से देखा है ना तो ये क्वेश्चन बनाने में आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। ऐसे ही क्वेश्चन आपको HTET के एग्जाम में देखने को मिलेंगे। स्वागत में क्या बताया था मैंने, मूल शब्द निकाल लो। मूल शब्द क्या बन रहा है इसमें, आगत। आगत में क्या जोड़ते हैं, सु, तो क्या बन जाता है, स्वागत। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, option number A. Okay, next देखिए तिराहा। तिराहा आया था ना हमारा, ती से बना था, ती से चौ से मैंने बताया था, पत से, तो ती से तिराहा। तो तिराहा में कौन सा है, ती। प्रति उपसर्ग में कौन सा शब्द बना है भाई, पर्यटन में कहीं प्रति दिखाई दे रहा है, नहीं। बल में प्र दिखाई दे रहा है, पराजय में भी नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन प्रत्यक्ष में क्या दिखाई दे रहा है, प्रति उपसर्ग दिखाई दे रहा है। ओके, किस शब्द में वी उपसर्ग नहीं है, देखो वी उपसर्ग नहीं है भाई, वी कट, वी दग्ध, विषम, सब में वी है, लेकिन यहाँ पे देखो अब इसको विद्या को जो यहाँ पे वी तो है लेकिन ये उपसर्ग नहीं है, वी अलग और धा अलग, कुछ मीन्स निकला नहीं निकला ना, धा का कुछ अपना मीन्स निकला नहीं निकला, तो धा क्या है, मूल शब्द थोड़ी ना है। तो क्या हो गया, विद्या में क्या नहीं है, उपसर्ग नहीं है। ऐसे ही एग्जाम्पल मिलेंगे आपको। यहाँ से देखो विदेशी उपसर्ग छांटना है, मैंने नाम से बताया था कि विदेशी वालों को कुछ खास पहचान मिलेगी, तो क्या है, खुश। खुश क्या है हमारा, विदेशी उपसर्ग है, फारसी भाषा के थे ये।
किस शब्द में कु उपसर्ग नहीं है? भाई कुरूप, रूप प्लस कु, कुशल, कु प्लस सल, कुकर्म, कु प्लस कर्म, कु प्लस चाल। तो इनमें सबके चाल का अपना मीन्स है, कर्म का अपना मीन्स है, रूप का अपना मीन्स है, लेकिन सल का क्या मीन्स होता है? कोई मीन्स नहीं होता। तो यहाँ पे जो कुशल है वो पूरा शब्द है, उसके अंदर कु है वो उपसर्ग नहीं है। ओके, ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। समझ रहे होंगे ना कि किस तरह से आप लोग आंसर निकालोगे। अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी प्लेलिस्ट बना दी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दिया है, एक एक वीडियो को जा करके आप लोग देख सकते हैं। ओके, किस शब्द में सम उपसर्ग नहीं लगा है? सम प्लस अर्थ, वही यहाँ से अर्थ जो है मूल शब्द निकल करके आ रहा है, ठीक है। सम प्लस तो संतोष, सम प्लस कृत संस्कृत, लेकिन यहाँ पे क्या बनता है? सत प्लस जन बनता है, भाई अच्छा आदमी, सज्जन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या नहीं है? सम उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। किस शब्द में अन उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? अन प्लस इच्छा, इच्छा बन गया यहाँ पे, उचित से बन गया, उपम से बन गया, गमन से बन गया, लेकिन यहाँ पे क्या था सब में? अन प्लस इच्छा, अन प्लस उचित, अन प्लस उपम, लेकिन यहाँ पे क्या था भाई? अनु प्लस गमन। तो यहाँ पे उपसर्ग कौन सा लगा है? अनु लगा है, ना कि अन लगा है। ओके, क्लियर। नेक्स्ट देखिए, अप उपसर्ग नहीं है। अपशकुन, अपशब्द, अपमान, अपना। अब वही बात है, देखो सगुन इसमें से निकल करके आ गया, शब्द निकल करके आ गया, मान निकल करके आ गया, तो इनके अपने इंडिविजुअल क्या हैं? अर्थ हैं। लेकिन जब यहाँ पे अप प्लस ना, अब ना का क्या अर्थ हुआ? ना का मतलब तो हम नहीं की सेंस में करते हैं, लेकिन अपना का फिर कुछ अर्थ निकल नहीं रहा फिर इस तरीका तरीके से, तो अपना में अप उपसर्ग नहीं है, जबकि इनमें क्या है? अप उपसर्ग है। ओके, क्लियर, समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए कि हाँ मुझे समझ में आ गया है और आप लोगों को इसकी प्रैक्टिस करनी है, अच्छे से क्वेश्चन बना लोगे। Thanks for watching me, thanks for watching this video.